जय हिंद, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल scouting sikho aur sikhao में स्वागत है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद इसराइल। आज मैं आपको बताने वाला हूं द्वितीय सोपान के क्वेश्चन नंबर 5 के डी पॉइंट को बताऊंगा। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। इस क्वेश्चन में दिया है कि एक स्ट्रेचर में सुधार करें, यानी अच्छे से एक स्ट्रेचर बनाएं। तो स्ट्रेचर क्या है और इसका उपयोग क्या होता है? तो स्ट्रेचर एक ऐसी सामग्री या जुगाड़ है जिस पर मरीज को लिटाकर, बैठाकर या लादकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक लेकर जाया जाता है, उसे स्ट्रेचर कहते हैं। इसके बाद है stature ka upyog. तो पहला है अस्पताल का बना बनाया स्ट्रेचर यानी रेडीमेड स्ट्रेचर, और दूसरा है स्काउट गाइड रोवर रेंजर के द्वारा बनाए जाने वाला स्ट्रेचर। तो किसी घटना, दुर्घटना या बीमारी से पीड़ित व्यक्ति को किसी स्थल से किसी स्थान पर एम्बुलेंस या अस्पताल तक ले जाने में stature ka upyog होता है या करते हैं। वह स्ट्रेचर रेडीमेड बना बनाया भी हो सकता है या वह किसी सामग्री की सहायता या जुगाड़ से बनाया जा सकता है। अब यहाँ एक बात आती है कि हम स्काउट गाइड रोवर रेंजर बिना स्ट्रेचर के किसी घटना, दुर्घटना या बीमारी से पीड़ित व्यक्ति को किसी स्थल से किसी स्थान पर एम्बुलेंस या अस्पताल तक ले जाने में किस प्रकार के स्ट्रेचर का उपयोग करते हैं। तो स्काउट गाइड रोवर रेंजर अपने पास रखी हुई सामग्री से स्ट्रेचर बनाकर पीड़ित व्यक्ति को किसी स्थल से किसी स्थान तक या कैंप तक या एम्बुलेंस तक या अस्पताल तक ले जाते हैं। आज मैं आपको इस क्वेश्चन के हिसाब से इस क्वेश्चन का जो आंसर है वह बताता हूं और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको स्ट्रेचर के बारे में वह प्रकार और बनाने का तरीका बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं stretcher banana. तो प्रत्येक स्काउट गाइड रोवर रेंजर के पास एक एक लाठी और 3-3 मीटर की रस्सी होती है। तो वहां स्काउट गाइड रोवर रेंजर अपनी लाठी को यानी दो लाठियों को लगभग 1.5 से 2 फीट के अंतर यानी गैप पर बराबर रखकर रस्सियों को बांधते, गूंथते या लपेटते या जालीदार खाट मरीज को लेटने योग्य स्ट्रेचर बहुत ही आसानी से बनाकर उपयोग में ला सकते हैं। तो दोस्तों, स्ट्रेचर बनाने के और जो भी तरीके हैं वह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का उदाहरण स्वरूप आंसर Description में आपको pdf link मिल जाएगा, आप वहां से देख, समझ और लिख सकते हैं। तो स्काउटिंग से जुड़ी जानकारी देखने, पाने और जानने के लिए आप सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। जय हिंद।